नमस्कार दोस्तों, तो राजस्थान के मेले और त्योहारों के इस लेसन के अंदर हम देखेंगे गलियाकोट का जो उर्स लगता है, जो कि दाऊदी बोहरा समाज का एक बहुत बड़ा पवित्र स्थान है। उसके अलावा खाटू श्याम जी का मेला, करणी माता का मेला और उसके अलावा जो भर्तृहरि का मेला है जो कि अलवर के अंदर लगता है और सरिस्का उद्यान के अंदर उनका एक बहुत बड़ा मंदिर है, वहां लगता है। उन चारों मेलों के बारे में हम इसके अंदर थोड़ा डीपली पढ़ेंगे। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं हमारे मेले की नए। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं गलियाकोट का उर्स मेला, जो कि मुस्लिम समाज के अंदर जो शिया वर्ग होता है उनका एक समाज है, दाऊदी बोहरा समाज, उसका एक बहुत बड़ा तीर्थ स्थान है, तो वहां लगता है। तो डूंगरपुर जिले की सागवाड़ तहसील के एक छोटे से कस्बे गलियाकोट में स्थित आदरणीय संत सैयद फखरुद्दीन की मजार, जिसे मजार फकरी के नाम से भी जाना जाता है, दाऊदी बोहरा संप्रदाय की आस्था का एक बहुत बड़ा केंद्र है। तो डूंगरपुर जो जिला है, जो कि राजस्थान के एकदम दक्षिण के अंदर जाता है, वो बांसवाड़ा के पास में है और बांगड़ क्षेत्र के अंदर आता है। वहां पर एक सागवाड़ तहसील है, वहां पर गलियाकोट स्थित है, तो वहां पर यह मेला लगता है। और दाऊदी बोहरा समाज है एक, वहां के जो लोग होते हैं उनके लिए जो है बहुत ही प्रसिद्ध तीर्थ है। वैसे तो इस मजार पर पूरे वर्ष भर ही देश विदेश के श्रद्धालुओं का आना जाना लगा रहता है, परंतु मुहर्रम की 27वीं तारीख को होने वाले उर्स के मौके पर यहाँ अलग ही माहौल होता है। अर्थात यहाँ पर मुहर्रम की 27वीं तारीख को एक बहुत बड़ा मेला बढ़ता है, जहाँ पे जो बोहरा समाज के लोग हैं वो आते हैं, इबादत करते हैं और इस मेले को मनाते हैं। उस दिन जो मजार है, जो कि मजार फकरी के नाम से जानी जाती है, उन पर उस मजार शरीफ को पुष्पों से सजाया जाता है और दीप प्रज्वलित किए जाते हैं। सामूहिक इबादत होती है और कुरान शरीफ का पाठ किया जाता है। तो वहां पर पूजा अर्चना कर कर एक तरीके से ये लोग इस मेले को मनाते हैं। हम देखते हैं, एक बार हम देख लेते हैं इस जो मंदिर है जो गलियाकोट का है, ये गलियाकोट के अंदर ये जो मजार है यहाँ पर, और यहाँ पर दाऊदी बोहरा समाज के लोग एकत्रित होते हैं। तो दाऊदी बोहरा जो समाज है वो जो मुसलमानों के अंदर शिया है और बहुत ही शिक्षित वर्ग होता है, व्यापारी वर्ग है। इसके अलावा इस समाज के ज़्यादातर लोग कुवैत इत्यादि या ओमान जैसे देशों के अंदर बड़ी मात्रा में रहते हैं। मुस्लिम वर्ग से थोड़ा अलग तरीके का ये लोग पहनावा रखते हैं, हम इनके बारे में भी देख लेते हैं क्योंकि राजस्थान के अंदर ये लोग बहुत आयत में पाए जाते हैं। उसके अलावा गुजरात में भी ये लोग मिलते हैं, बहुत ही शिक्षित होते हैं। तो यह एक जो पुरुष होते हैं उनकी वेशभूषा होती है जिसके अंदर ये स्वर्णित स्वर्णिम कढ़ाई की टोपी पहनते हैं। उसके अलावा महिलाएं आम मुस्लिम महिलाओं की तरह बुर्का ना पहनते हुए कलरफुल रंगों के कपड़े इसके अंदर पहनते हैं।
अब हम देखते हैं हमारा अगला मेला जो है भर्तृहरि का मेला, जो कि अलवर के अंदर स्थित है। तो अलवर से लगभग 40 किलोमीटर दूर बाबा भर्तृहरि की समाधि है, जहां वर्ष में दो बार बैशाख और भाद्रपद में मेला लगता है। तो बाकी और स्थानों पर सिर्फ एक या एक बार ही मेला लगता है वर्ष में, परंतु जो भर्तृहरि का मेला है वो साल में दो बार बैसाख और भाद्रपद के माह में लगता है। कहा जाता है कि राजा गोपीचंद भर्तृहरि बहुत बड़े राजपाट के स्वामी थे। उनकी पत्नी रानी पिंगला अतीव सुंदरी थी, परंतु किसी कारण से राजा के मन में विरक्ति आ गई और उन्होंने उन्होंने राजपाट त्याग कर संन्यास ले लिया। तो जो राजा गोपीचंद थे वह बाद में संन्यास लेकर भर्तृहरि बन गए और एक प्रकार बहुत बड़े संत कहे। इस कारण उनका यहाँ मंदिर स्थापित हुआ जहाँ पर साल में दो बार मेला लगता है। जगह जगह विचरण करने वाले भर्तृहरि बाबा को यह जंगल बहुत अच्छा लगा और वे मृत्यु पर्यंत यहीं रहे। यहीं उनकी समाधि भी बनाई गई। तीन तरफ सुगम्य पहाड़ियों से घिरे इस स्थान पर एक झरना भी बहता है। तो अलवर के अंदर जो सरिस्का जो अभ्यारण्य है वहां पर इनका मंदिर बीच में स्थित है। वहां पर चूंकि ये बाबा रहे थे, बाबा भर्तृहरि, इनकी अलवर के अंदर बहुत अधिक मान्यता है, तो यहाँ पर ये मेला वर्ष में भरा जाता है। ज़्यादातर लोग जो अपना नया काम शुरू करते हैं और संकट निवारण के लिए आते हैं वो श्रद्धालु बाबा का यहाँ भंडारा बोलते हैं और भंडारा यहाँ पर बाद में कराते हैं। और मेला जब लगता है तो यहाँ पर कुंभ जैसा माहौल बन जाता है। हम लोग एक बार देख लेते हैं बाबा भर्तृहरि का मंदिर। ये बाबा भर्तृहरि का मंदिर है जो कि सरिस्का की पहाड़ियों से घिरा हुआ है। सरिस्का वन्य क्षेत्र के अंदर ही आता है। और ये बाबा की जो मूर्ति है जो मंदिर के अंदर, वो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अगला जो मेला है वो है खाटू श्याम जी का मेला। सीकर जिले का खाटू श्याम जी का मंदिर बहुत ही विख्यात है। यह सीकर जिला मुख्यालय से लगभग 50 किलोमीटर दूर स्थित है। इसके अंदर सीकर श्री कृष्ण भगवान के ही एक स्वरूप श्री श्याम जी के इस मंदिर में वर्ष भर भक्तों की आवाजाही लगी रहती है। जो खाटू श्याम जी जो हैं उन्हें श्री कृष्ण भगवान का स्वरूप माना जाता है। बेसिकली जो खाटू श्याम जी थे वो बार्बरिक थे। जो बर्बरिक जो थे वो भीम के बेटे थे। जो इनकी एक कहानी है कि महाभारत का जब युद्ध चल रहा था तो सॉरी भीम के पोते थे और जो भीम का बेटा घटोत्कच था उनका बेटे उनके बेटे थे। जब महाभारत का युद्ध चल रहा था तो बर्बरिक ने भी उसमें भाग लेने भाग लेना चाहते थे, परंतु जो बर्बरिक थे उन्होंने एक शपथ ली थी कि वो सिर्फ उसी वर्ग से युद्ध लड़ते, वर्ग की तरफ से युद्ध लड़ते थे जो युद्ध में हार रहा था, हार रहा होता था। क्योंकि कौरव इस युद्ध में भाग ले रहे थे और कौरव चूंकि हार की तरफ थे इसलिए बर्बरिक कौरवों की तरफ से लड़ने वाले थे। परंतु भगवान श्री कृष्ण ने किसी तरीके से ब्राह्मण का रूप धारण कर उनसे कुछ वरदान मांगे, जिसके बाद जो खाटू श्याम जी जो कि बर्बरिक थे, उनका, उनको यह उन्होंने आशीर्वाद दिया कि उनका जो मस्तिष्क है उसे एक जगह स्थापित किया गया और वहां से उन्होंने पूरा महाभारत का युद्ध अपनी आंखों से देखा था। तो माना जाता है कि महाभारत का इन्होंने पूरा युद्ध देखा था। उसके बाद उन्हें आशीर्वाद मिला कि आप श्री कृष्ण के नाम से पूजे जाएंगे, इसलिए जो कृष्ण भगवान है उनके नाम से बर्बरिक को पूजा जाता है और श्री श्याम जी के नाम से इनका मंदिर यहाँ पर बनाया गया। यहाँ जो मेला लगता है वो बेसिकली जो फाल्गुन जो महीना महा होता है, जो कि हिंदू धर्म के अनुसार अंतिम महीना आता है और इसी दिन, इसी महीने के अंदर होली का त्योहार भी आता है। तो फागुन के शुक्ल पक्ष की दशमी से द्वादशी तक द्वार वार्षिक मेला लगता है, जिसमें पूरे देश से भक्तगण आते हैं। मेले के अवसर पर बहुत बड़ी संख्या में भक्तगण यहीं अपने बच्चों का मुंडन भी करवाते हैं और इसी मंदिर से जुड़े हुए दो कुंड भी हैं जहाँ पे पानी भरा हुआ है और दर्श और जो श्रद्धालु आते हैं वो वहां पर स्नान करते हैं। तो उनमें हुए श्याम बगीचा और और श्याम बगी और, और, और रस श्याम कुंड जो दो हैं ये बहुत ज़्यादा दर्शनीय हैं। तो जो हमने देखा कि खाटू श्याम जी का जो मेला है वो शुक्ल पक्ष जो कि फागुन के अंदर आता है, वहां पर दशमी से द्वादशी तक लगता है। अब हमारा हम अगला जो मेला है वो देखते हैं, जो कि करणी माता का मेला है, जो कि राजस्थान के अंदर बहुत बड़ी लोक देवी हैं। जो बीकानेर जिला है वहां पर नोखा कस्बे के निकट स्थित करणी माता के मंदिर में साल में दो बार बड़े मेले लगते हैं। तो नोखा कस्बे के अंदर एक देशनोक नामक स्थान है, तो देशनोक के अंदर करणी माता का साल में दो बार मेला लगता है। पहला मेला जो अधिक बड़ा होता है वो नवरात्रि में चैत्र शुक्ला एकम से चैत्र शुक्ला दशमी तक लगता है और दूसरा मेला अश्विन शुक्ला एकम से अश्विन शुक्ला दशमी तक लगता है। यानी मैंने पहले बताया था कि हिंदू त्योहारों, हिंदू जो महीने हैं उनके अनुसार साल में दो बार नवरात्र आते हैं, पहला चैत्र और दूसरा अश्विन। तो दोनों ही नवरात्रों के अंदर यहाँ मेला बढ़ता है, जिनमें से चैत्र वाले जो नवरात्र का मेला है वो ज्यादा बड़ा माना जाता है और नवरात्र से एक दिन ज्यादा यानी कि दस दिन तक यह मेला पड़ता है। ये मेले करणी माता के सम्मान में आयोजित होते हैं, जिन्हें बीकानेर के शासक अपनी अधिष्ठात्री माता मानते थे। जो बीकानेर के जो शासक थे उनकी कुल देवी थी करणी माता। उसके अलावा जो करणी माता थी वो वास्तव में एक सती थी, जो, जो कि बाद में वहाँ के स्थानीय लोक देवी बनी और उन्हें लोग आज भी आस्था से पूजते हैं। जो करणी माता है उनका मंदिर संगमरमर का बना हुआ अपनी कलात्मकता में अनुपम है, यानी वहाँ पे बहुत ही अच्छी कलात्मक जो स्थापत्य स्थापत्य कला हमें देखने को मिलती है। उसके अलावा ये मंदिर है बहुत प्रसिद्ध है अपने चूहों के लिए, क्योंकि इस मंदिर के अंदर बहुत सारे चूहे पाए जाते हैं, इसलिए इसे चूहों का मंदिर भी माना जाता है। तो इस मंदिर की एक विशेषता यह है कि यहाँ चूहे, जिन्हें कावा कहा जाता है, सहज भाव से विचरण करते हैं और उन्हें पवित्र माना जाता है। क्योंकि यहाँ पे जो चूहे हैं उन्हें माना जाता है कि करनी माँ के पुत्र हैं, इसलिए उन्हें कोई भी चोट नहीं पहुंचाई जाती। उन्हें वहां पर श्रद्धालु दूध इत्यादि पिलाते हैं और इन्हें कावा यहाँ पर कहते हैं। और पूरे जो मंदिर के अंदर बहुत सारे काले रंग के चूहे देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर कुछ सफेद चूहे भी हैं जिनका दर्शन होना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो हम देख सकते हैं कि करनी माता के मंदिर के अंदर करनी माता यहाँ विराजमान है और यहाँ पर बहुत सारे चूहे इसी तरीके से पूरे मंदिर के अंदर घूमते रहते हैं। इन्हें प्रसाद खिलाया जाता है, इन्हें दूध इत्यादि पिलाया जाता है और बहुत ही उन्मुक्त तरीके से ये यहाँ पर घूमते हैं और कावा इन्हें लोग कहते भी हैं। खाटू श्याम जी का मंदिर है ये। ये जो बाबा श्याम जी हैं उनकी मूर्ति है, उनके सिर्फ सिर की यहाँ पर पूजा की जाती है, बाकी का जो पूरा हिस्सा है उसे फूलों इत्यादि से जो ये है ढका रहता है। तो हमने इस लेसन के अंदर चार जो मुख्य रूप से देखे मेले। यह बच्चा है, हम देख सकते हैं कि देशनोक की करनी माता के मंदिर के अंदर चूल्हों को चूहों को दूध पिला रहा है। तो चारों मेले के अंदर हमने देखा करनी माता का मेला जो कि देशनोक के अंदर है और यहाँ चूहों का मंदिर इसे कहा जाता है। उसके अलावा खाटू श्याम जी का मेला, बाबा भर्तृहरि का मेला जो अलवर में लगता है और गलिया कोट का उर्स मेला जो कि डूंगरपुर जिले के अंदर लगता है। बाकी के मेले देखते हैं हम नेक्स्ट लेसन के अंदर। धन्यवाद।